बेखिन बढ़ जो है वो चेंज किया 30 वर्ट की एड़ एलिडी जो है यहाँ पर अपनी किट है वो इंस्ट्राल करी हुई है जो कि आप यहाँ पर चेकर सकते हो यह जी टी वाली है लेकिन यह एम टेक वाली नहीं है दूबल टॉन वाले आपने जो इसकी प्रोपर सथे वह देखने को मिल जाने वाला है दूबल टॉन रेप जो है वो किया जा चुका है 3,500 रुपी सी कॉस्ट में जो है यह लगाया गया है कैसा कुछ तच का रिस्पोंस आपको देखने को मिल जाए का काफी कुई कै फिलिप की है वह यहाँ पर बनाई गई है जो कि आप चेक कर सकते हो आड़ी ब्रेंड की है तीन बटन आपको मिल जाएंगे एक लोक का है एक लोक का सिंटा वाले बटन से आप मूट लोक कर सकते हैं वेलकम बैक दोस्तों मैं हूँ अभी डेकरम कार एक्षिस करोर बाग में अगेन अपने सामने खड़ी है दो दो टाड़ा की बाग में और एक अपनी है गरेकल के साथ दोनों ही बेस मोटल प्योर आज की वीडियो थे नमबर रहने वाला और यह जो गारी रहने वाली यह यहां पर आप इसका स्लेंडर कर सकते हो और आज की पासिवार करने वाले कि वाले कि सब्सक्राइब कर रहे हैं सबसे पहले प्रोपर अपना कबलर तो कबलर आपको इंस्टलेशन देखने को मिल जाएगा इसके लावा यह वाला जो अपना हॉन है यह निकलता है इसको रिमूब कर दिया गया है अपनी यहां पर देखो कि डियारल लाइट जो है वो इसके अपने यह वाले पारकिंग बल्ब की ठीक ओ है इसके अलवा अपनी जो फोग्लेम पर वह व हो चुक है जैसे की स्पीकर जो यहां पर काम कम्प्लीट हो चुका है तरीके से कोई स्पीकर यहां पर इंस्टॉल किये जा चुके है लगने वाली है इसके अलावा पंच की अपनी जो वेलकम लाइट है वो लग चुकी है अंदर की तरह आपको दिखाता हूं मुजिक सिस्टम का जो अपडेट है वो भी यहां पर कम्प्लीट हो चुका है अपना 45 वाला जो सिस्टम है वो लग चुका है जो के अपने इंटीर लग चुकी है इंटीर जो है इसके लावा रियर में रिफ्लेक्टर वगएरा काम जो है वो भी किया जाना है यहां पर आप इसकी लुमिनेशन जो है वो चैक कर सकते हो पंची अपनी प्रॉपर बैजिंग रहने वाली है जो कि बोनट के ऊपर इंस्टॉल करी जाएगी और यह सुचिस वगएरा टाटा जैवन वन रियर पावर विंडोस जो है वो लगने वाली है जिसके सुचिस वगएरा जो है वो सारे कुछ यहां रखे हुए टाटा ओर लाते हैं यह बड़ा वाला बैजल जो के ड्राइवर साइड में लगेगा और बाकी के जो है वो अपने पीछे डोर में लगाए जाएंगे इसके अलावा दोस्तों आप देखोगे ग्लॉसी किट जो है वो भी इंस्टॉल करने वाले है इस वाली कार्डी के जिसमें टेलाइट वाला पोशन कंप्लीटल इंस्टॉल भी किया जा चुका है चैमले की जो काम कंप्लीट हो चुका है चलिए आपको बताते हैं कि क्या कुछ अपडेट जो है इस वाली कार्केंदर किये गए हैं वाइटल में आपको काफी अच्छा लूग जो है वो देखने को मिल जाएगा यहां पर कर सकते हो जीटी कीट वगरा जो है काफी कुछ चीज़े लगी अब क्या कुछ लगाया गया है उसके अगर हम बात कर लेते हैं सबसे पहले लाइटिंग सिस्टम के अपडेट के हम बात करें तो कंप्लीट को LED वल्प के साथ जो है वो रिप्लेस कर दिया गया है यहां पर पारकिंग बश्च किया है उसके लावा उपकी तर डिया नीचे आते हैं फोग लाइट के अंदर जो है यहां पर देख सकते हो फोग लाइट के अंदर नहीं आती है फोग लैम इंस्ट्रॉल किये गए हैं इसके अंदर भी अपना LED पल्व लगाया गया और मिंडग की अपनी रिले वाइडिंग के साथ इसका जो अपडेट है वो क कैसे ओन होगा वो भी आपको बता जेता हूं यहां पर आप देख रहे हो यहां पर पहला स्वीच आप ओन करोगे तो अपने फोग जल जाएगी उसके बाद अपनी हैडलाइट इस तरीके से अपना यह वर्क करने वाला है इसके अलावा दोस्तों आप देखोगे तो इस का आप देखने को मिल जाता है इसके अदर भी आपको फरंट बैक और साइडे मिल जाती है तो फ्रंट वाला पोश्चन आपने चेक कर लिया है अप चलते हैं साइड में और आपको वहां दिखाते हैं तो साइड में आप देखोगे तो यहां पर सबसे पहला अपडेट अपन यहां पर दिखा दिया है इसके अलावा झाल यहां पर इसको करेंगे अपने साइड जाएंगे अपने प्रॉप्स के साथ आपको देखने को मिल जाएंगे इसके दर भी option है अगर आप चाहो तो chrome line या दूसरे तरीके अगर भी choose का सकते हो उपकी तरफ आप आते हैं यहाँ पे अपनी रूफ रेल से वो install करी हुई है और अगेन यह भी glossy black के finish के साथ रहने वाली है यह गैलियो वाली नहीं है सेम गैलियो की तरह ही जो अपनी आती है वही वाली roof rail जो है वो install करी हुई है जिसकी cost आती है अपनी 1500 रुपे की अगर आपको गैलियो ले चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी उसकी cost आती है अपनी 2000 रुपीज की लेकिन difference आपको सीफोसी भी sticker का ही मिलता है बाकी आप यहाँ पे देखोगे तो अपना shark fin type radio antenna इंस्टॉल किया हुआ है जो कि अपने white lucky finish के साथ रहने वाला है इसमें भी आपके पास option है कि अगर आप चाहो तो piano black पे भी जा सकते हो हमारे पास और भी option है like 2800 वाला जो कि light वाला आता है या फिर mtech वाले पर भी आप जा सकते हो जिसकी costing आती 4000 रुपीज की तो varieties काफी सारी available है आपकी requirement क्या कहती है उससाब से आप जो है लगवा सकते हो साइड में चीज रहे गई है साइड अपनी क्लाइडिंग तो यहां पर आपको साइड क्लाइडिंग वाला पार्ट देखने को मिल जाएगा इसके उपर भी पंच की प्रॉपर बैजिंग आपको मिल जाती है तो साइड है कवर हो चुकी है आप चलते हैं एक बार रियर में तो यहां पर आप देखोगे रियर की रिफ्लेक्टर जो हैं वो भी इंस्ट्रॉल किये गए हैं जो के मैट्रिक्स वाले रहने वाले हैं इसको भी आपको ओन करके दिखाता हूं उससे पहले आप यहां पर द जरफ आना है जिस सखीके से आपकी फॉंग लाइट ओन होती है यहां पर पहला स्वीच आप रोटेट करोगे अपने रिफ्लेक्टर जो है वो रणिंग कंडिशन में आ जाएंगे तो यहां पर चेक कर सकते हो फरस्ट और इसमें स्कैनिंग मोड होता है उसके लावा इसमे अपने जो है इंडिकेटर और अपने ब्रेक के ऊपर भी यह वर्क करेगा तो एक्स्टियर प्रोफाइल में आपको कम्प्लीट चेक करवा दी है अब चलते हैं कार के इंटियर में दोस्तों आ चुका हूं में इस कार के इंटियर में और यहां से हम बात कर लेते हैं क्या में यहां पर चेक कर सकते हैं इसयुट पर और अपने पर केया चेक हो और आप चाहो तो वह भी करवा सकते हो यहां पर आप यहां पर आपको इसकी उपर भी देखने को मिल जाएगा और इसकी कॉस्त आती है अपनी 800 रूपीस की टाटा जैनुवा ने से सब्सक्राइब करें इस तरीके सब्सक्राइब करें सारे बटन्स वर्क करने वाले हैं 3500 रूपी सिस्टम यहां पर इंस्टॉल किया हुआ है और यहां पर चेक कर सकते हूं कैसा कुछ तच का रिस्पोंस आपको देखने को मिल जाएगा काफी क्या सकती हो किस तरीके का आपक चाहो तो एजडी मोट भी चला सकते हो बाकी उपागी देखोगे तो यहां पर आपको मिल जाता है एक अपना पाकी मग चेंज किया गया है हाँ सिस्टम की प्राइजिंग मैंने बता दी 8500 रूपीज की रहने वाली है और टैश का रिस्पोंस वगरा भी मैंने आपको स्टॉल किये हुए हैं यहां पर चेक कर सकते हो इस मैट की जो कोस्टिंग आती है वह आती है एप्रोक्स 3000 रूपीज की सेम क्वाल्टी में और भी ब्रैंट्स अवेलेबल हैं आप एसाइप प्रो वगरा या फिर दूसरे क्वालिटी वगरा भी देख सकते हैं तो उसकी भ सब्सक्राइब और अपको इसरा साथ भी मिल जाती है आप ने फुलन क्रेस से वगरेश si be इंस्ट्रार किये हुए है और उस आप देखो को सकूल टीव वहcionए यहां आप देखोगी तो आपको यहां पर पंच की जो वेलकम प्लेट है वो भी देखने को मिल जाएगी जो के ब्लैक ब्लैक है और इसके उपर आपको जो इल्मिनेशन है वो मिल जाती है कुछ इस तरीके से बुलु कलर के साथ में तो यह सब काम हुआ है इसके लावा लास्ट है इस वाली काल के अंदर वो सारा जो इंस्टोलेशन किया गया है वह हुआ है अपना डेकोरम काल करोल बाग में अगर आपने पंच को किस्तमाइज करवाना है तो आप यहां पर आ सकते हैं बागी इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यव बाग